नमस्कार हिंदुस्तान। दोस्तों, Farmer Producer Company FPO यानी Farmer Producer Organisation, ये वो टूल है, वो ताकत है जो कृषि के क्षेत्र में रिवोल्यूशन ला सकती है। लेकिन जितनी भी एफपीओज इंडिया में बनती हैं उनमें से ऑलमोस्ट एफपीओज कुछ नहीं कर पाती हैं। क्या आप जानते हैं कि आपके पास में जो FPO है उससे आप इंटरनेशनल बिजनेस तक कर सकते हैं और लोग आपके साथ में जुड़ने को तैयार हैं, लेकिन आप खुद उस अप्रोच तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। जी हां दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे FPO की, हम बात करेंगे कि कैसे Farmer Producer Company को भी इंटरनेशनल पटल तक लेके जाया जा सकता है और कैसे आप as an farmer producer company, as an farmer producer organisation अपने प्रोडक्ट को, अपने किसानों के प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor, YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, Farmer Producer Company एक किसानों के लिए एक रिवोल्यूशनरी टूल होता है, लेकिन दुर्भाग्यवश इंडिया में, हमारे देश में इसे बनाया जाता है और इसे नाबार्ड तक सीमित कर दिया जाता है। Farmer Producer Company अपने प्रोडक्ट को, अपने किसानों के प्रोडक्ट को पूरी दुनिया में कहीं पे भी बेच सकती है, कोई बैन नहीं है। इवन गवर्नमेंट भी इसमें ज्यादा से ज्यादा सब्सिडी देते हैं। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि जो फार्मर प्रोड्यूसर कंपनीज होती हैं वो इसे पैन इंडिया बेसिस भी नहीं ले जा सकते हैं, जो ये सबसे बड़ा आप हर्डल मान सकते हो और ये हर्डल इस चीज को आगे नहीं जाने दे रहा। अब इसके क्या रास्ते हैं और इसका रीजन क्या है कि अगर किसी के पास में Farmer Producer Company है तो वो इसे और आगे कैसे लेके जा सकता है। रीजन की बात करें तो पहला रीजन है ट्रेडिशनल अप्रोच। एक Farmer Producer Company के लिए जो दिमाग में ट्रेडिशनल अप्रोच आती है कि 10 से 15 किसान स्टार्टिंग में एक साथ में लेने हैं, प्रोडक्ट को कंबाइन करना है, गवर्नमेंट से सब्सिडी लेनी है, वेयर हाउस बनाना है, कोल्ड स्टोरेज बनाना है, एक यूनिट बनानी है, प्रोडक्ट स्टोर करना है, मार्केट में बेचना है, मंडी के साथ में ट्रेडिंग शुरू करनी है। यहां पे Farmer Producer Company का काम रुक गया। अब इनका विजन उसके आगे है ही नहीं, ये उससे आगे जाना ही नहीं चाहते, इन्हें सिर्फ मंडी तक सीमित रहना है।
फिर दूसरा रीजन यह आता है कि किसी ने अगर सोचा तो उसमें जो वर्क काम करने वाले लोग हैं वो मोस्टली किसान होते हैं जो टेक्नोलॉजी अपग्रेडेड नहीं है, और इसकी वजह से जो विजनरी पर्सन होता है वो उस चीज को आगे नहीं लेके जा सकता। हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में आपको FPOs मिलेंगी, लेकिन उनकी अवेलेबिलिटी अगर आप देखते हो तो वो आपको कहीं नहीं मिलेगी। अब इसका दूसरा पहलू अगर हम समझने की कोशिश करें, Farmer Producer Company एक स्ट्रेंथन स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन होती है, क्योंकि अगर एक किसान मान लीजिए 10 टन मटेरियल दे सकता है तो 100 किसान मिलकर कितना मटेरियल आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, और ये अंडर वन रूफ हो जाता है। लेकिन वो इस एट्रीब्यूट को, इस बेनिफिट को सामने नहीं ला पाते हैं। और आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो FPO जो है वो सिर्फ एक ट्रेडिंग का माध्यम बन चुका है लोकल मंडीज, लोकल मार्केट के लिए। अब आप इसे अपग्रेड कैसे कर सकते हो, आप अपने प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट तक कैसे लेके जा सकते हो? दोस्तों FPO एक बहुत अच्छी, आप बोल सकते हो कि name valuation, business structure valuation acquire करता है। FPO एक बहुत स्ट्रेंथफुल बिजनेस स्ट्रक्चर बनता है जो अट्रैक्ट करता है क्लाइंट्स को, जो अट्रैक्ट करता है इंटरनेशनल बायर्स को। आपको 3 से 4 चीजें मेनली करनी होती हैं। सबसे पहले बिजनेस स्ट्रक्चर आपका सबसे बढ़िया है, अपनी ऑनलाइन अवेलेबिलिटी पे ध्यान दीजिए, अपने सोशल मीडिया स्ट्रक्चर पे ध्यान दीजिए, और सबसे ज्यादा अपनी एक्टिविटीज पे ध्यान दीजिए। कितनी FPOs है, मैं गारंटी दे रहा हूं 80% से ज्यादा FPOs अपने किसानों के साथ में अटैच नहीं होती हैं, वो उनकी एक्टिविटीज को नहीं दिखा रही है, वो लोगों तक वो वर्किंग नहीं लेके आ रही है, वो कनेक्शंस क्रिएट नहीं करवा रही है। ये सब एक्टिविटीज होती हैं। FPO एक सोशल कोज भी होता है, और वो सोशल कोज है कि किसानों का अपग्रेड होना, किसानों की इनकम बढ़ना। अब कहीं ना कहीं पे अगर वो किसानों की इनकम बढ़ा भी रहे हैं तो वो किसानों का अपग्रेड नहीं करवा पा रहे हैं। तो आपको ये एक्टिविटीज भी बढ़ानी होगी, आप लोगों को as an FPO online availability लानी होगी। आप लोगों का कर्तव्य है, क्योंकि एक किसान ऑनलाइन आ सक रहा है, नहीं सक रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। जिनके बच्चे पढ़े लिखे हैं या जो फार्मर्स एजुकेटेड हैं वही आ पाते हैं, बाकी जो बाकी के किसान हैं उनका काम है सिर्फ काम करना, वो अपनी खेती करते हैं, तो उनके लिए आप एक माध्यम बन सकते हो। आज ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य यह है दोस्तों कि आप वर्ल्ड की अगर फार्मर प्रोड्यूसर कंपनीज की बात करते हो, ऑर्गेनाइजेशंस की बात करते हो, तो आप देखोगे इंडिया के अंदर उसमें बहुत रेयरली नंबर्स हैं।
बाकी वर्ल्ड के अंदर बहुत सारी ऐसी FPOs हैं जो वर्ल्ड वाइड बिजनेस करती हैं। मैं आज यहां पे आप लोगों को सिर्फ ये समझाने आया हूं कि खुद को अपग्रेड कीजिए, सिर्फ नाबार्ड और गवर्नमेंट की सब्सिडीज पे डिपेंड मत रहिए। आपको पता नहीं है आपके पास में क्या ताकत है। अगर आपके साथ में 100 किसान भी हैं तो उन 100 किसान का अगर वैल्यूएशन अगर आप करते हो मटेरियल का, तो वो इतना बड़ा हो जाता है कि अगर आप एक्सपोर्ट तक जाते हो तो आप एक्सपोर्ट में खुद का और उन किसानों का सबका वैल्यूएशन मैक्सिमाइज कर सकते हो। अगर आपको इंटरनेशनल बिजनेस से डर लगता है तो ये मैं मेरी तरफ से कह रहा हूं कि सबसे पहले पैन इंडिया बेसिस पे अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी FPOs को लाने की कोशिश कीजिए। It's not about the organic and natural products, it's just about कि आपके पास में जो प्रोडक्ट हैं उनको आप फ्रंट पे तो लाइए, उनकी क्या क्वालिटी है लोगों को समझ में आने दीजिए। गांव में आज भी बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स मिलते हैं, उन प्रोडक्ट्स को आप बाहर लाइए और यकीन मानिए लोग आपके प्रोडक्ट्स का इंतजार कर रहे हैं। सिर्फ जरूरत है आप लोगों को उन प्रोडक्ट्स को अवेलेबल करवाने की। आप लोगों को अपने किसानों के साथ में उन प्रोडक्ट्स को सबके सामने लाना चाहिए। और आज ये जितने भी FPOs वाले ये वीडियो देख रहे हैं उन लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि अपने प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनल लेवल का बनाने की कोशिश कीजिए, अपनी FPO को इंटरनेशनल लेवल का बनाने की कोशिश कीजिए। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, किसी सब्सिडी की जरूरत नहीं है। आप यकीन मानिए विदाउट सब्सिडी भी आप बहुत बढ़िया प्रॉफिट इंटरनेशनल बिजनेस में कमा सकते हो, क्योंकि जहां पे 100, 200, 500, 1000 किसान आपके साथ में खड़े होते हैं, वहां पे जो बायर होता है उसका अश्योरेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि वो एक आदमी पे भरोसा नहीं करेगा, लेकिन 1000 लोगों के ऑर्गेनाइजेशन पे उसे भरोसा करना पड़ेगा और यही आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ होती है। अगर आपको FPO बनवानी हो और अगर आपके पास में FPO पहले से है और उसे आपको टेक्नोलॉजी अपग्रेड करना हो, किस तरीके से आप इंटरनेशनल तक जा सकते हो, ऑन स्क्रीन आपको नंबर दिख रहे हैं, कॉल कीजिए दोस्तों, लेके जाइए खुद को आगे, क्योंकि भारत भाग्य विधाता बिना किसान के नहीं बनेगा। भारत भाग्य विधाता बिना कृषि प्रधान देश बने नहीं बनेगा। भारत भाग्य विधाता बनेगा जब किसान आगे आएगा, और जब किसान की उन्नति होगी, जब देश की उन्नति होगी। जब आप आगे बढ़ोगे तभी देश आगे बढ़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।